Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है कौन सी खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं कौन सी खुशी आपके जीवन में दस्तक दे रही है या कौन सी खुशी आपको बहुत जल्द मिलने वाली है। ये एक timeless reading है गाइस, तो आप जब भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। तो देखते हैं कौन सी खुशी आपके जीवन में दस्तक दे रही है। वाह, ओके जी, कोई अपॉर्चुनिटी, कोई मौका आपकी लाइफ में ऐसा आ रहा है जो आपको स्टेबिलिटी दे, एक स्थिरता दे आपको, है ना, आपकी लाइफ में बैलेंस लेकर आए। तो कोई ऑफर आपकी लाइफ में ऐसा आ रहा है, वो, वो भी बड़ा शीघ्र आ रहा है गाइस, बहुत शीघ्र आ रहा है। मे बी हो सकता है कि उम, अभी आपको ऐसे मौके की कहते हैं ना उम्मीद नहीं है। मैं सच कहूँ कि आपको अपनी लाइफ में अभी ऐसे मौके की कहते हैं ना दूर दूर तक उम्मीद नहीं है, या फिर अभी आप कोई चमत्कार के अ, उम्मीद में बैठे हो। मतलब हो सकता है कि अभी फाइनेंशियल तौर पर आपको सिक्योरिटी नहीं है, सेफ्टी नहीं है, या थोड़े परेशान हो, फ्यूचर कहीं ना कहीं सेफ नज़र नहीं आ रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में कहते हैं ना कि दूर दूर तक किसी, किसी ऐसे मौके की, अवसर की कल्पना तक ना होना और अचानक से ऐसा मौका आपकी लाइफ में आ जाना, तो डेफिनेटली गाइस यही आपकी लाइफ में हो रहा है। एक कहता है ना, एक ही दिन में, एक ही रात में, एक ही दिन में लाइफ का चेंज होना, तो ये खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है गाइस, जहाँ आपको स्टेबिलिटी लेकर आए, आपके लिए रेस्पेक्ट लेकर आए, कोई ओहदा लेकर आए। हो सकता है ये गवर्नमेंट जॉब के लिए भी हो सकता है, या फिर कहीं बिजनेस का भी ऑफर हो सकता है, है ना।
कुछ तो है जो आपकी लाइफ में एक स्थिरता लेकर आ रहा है, है ना, कि एक ठहराव को लेकर आए। हम्म, तो ये है, तो ये खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है और आपकी लाइफ को बैलेंस कर रही है। एक और मैसेज आया है कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब में और ट्रांसफ़र का सोच रहे थे ना, तो वो ट्रांसफ़र आपका होते हुए नज़र आ रहा है गाइस। आप बहुत परेशान थे या आपने बहुत तो कोशिश की होगी, कई बार कोशिश बहुत करते हैं लेकिन उसके बाद में भी ट्रांसफ़र नहीं हो पाता। तो यहाँ पर वही बताया जा रहा है कि आपको परेशान नहीं होना है गाइस, आप, आपका ट्रांसफ़र होगा, है ना, आपका ट्रांसफ़र होगा। यहाँ पर बहुत संभावनाएँ लग रही है आपके ट्रांसफ़र होने की। मैं सच कह दूँ कि सात हफ्तों में देख लेना ये परेशानी आपकी ख़त्म हो जाएगी और आपका ट्रांसफ़र होगा, ठीक। यहाँ एक और बात सामने आ रही है गाइस कि आप शिफ्ट करते नज़र आ रहे हो कहीं और, कहीं और बहुत जल्द। कोई मैसेज या तो आपको ऐसा आएगा या कॉल ऐसा आएगा जहाँ पर आप शिफ्ट करते हुए नज़र आ रहे हो। या तो हो सकता है जैसा बताया ना कि ट्रांसफ़र होना, तो एक तो वो बात है, या हो सकता है कि आपका जॉब लग जाना तो आप शिफ्ट कर रहे हो, है ना। ये सडन रूप से होगा गाइस, सडन रूप से, जैसा कहा ना एक ही दिन में एक ही रात में लाइफ को बदलना, तो ये है ना जी। एक और मैसेज आया है कि आप बेबी के बारे में सोच रहे थे और ये खुशी आपको नहीं मिल रही थी, और कई सारे रीडिंग में आपने सुना भी है कि ये खुशी मालिक आपको अब देंगे, लेकिन फिर भी ये खुशी आपको नहीं मिली। लेकिन मैं आपको एक बात कहना चाहूँगी गाइस, यहाँ पर डेफिनेटली मैं कह सकती हूँ कि बहुत जल्द ये रहमत कह सकते हैं कि आप पर होगी और ये खुशी, ये ब्लेसिंग आपको बहुत जल्द मिलेगी। हो सकता है कि आपने अपने हेल्थ को लेकर कई सारे उपाय किए हैं, कई सारे इलाज करवाए हैं, लेकिन फिर भी कहते हैं ना कि ये अभी तक खुशी नहीं मिली थी आपको, पर मिलेगी गाइस। आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत होगी। इस खुशी के मिलने के बाद में देखना आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत होगी और आपकी लाइफ में एक बैलेंस आएगा, है ना। तो चिंता नहीं करनी है, बहुत जल्दी ये खुशी मिले आपको, ठीक है ना जी। ओके, एक कौन सी खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है, ये सबसे अलग मैसेज है गाइस। ये है स्पिरिचुअलिटी को लेकर कि कहीं ना कहीं आपकी आध्यात्मिक यात्रा कहते हैं ना, ये इसमें आप आगे बढ़ रहे हो गाइस। इसमें कहते हैं ना बैलेंस का आना, एंजल्स के साइन आपको समझ में आना, एंजल्स के साइन आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे गाइस। हम्म, और उन साइन को आप समझोगे भी। कहीं ना कहीं आपका मन जो है ना आने वाले समय में बहुत शांत रहने वाला है, सुकून में रहने वाला है, क्योंकि आत्मा और दिल का कहते हैं ना, मन और मस्तिष्क का कहते हैं ना कि बैलेंस में आ जाना, हम्म, वो चीज़ आपका हार्ट जो है ना वो कहीं ना कहीं उसकी हीलिंग हो रही है गाइस। उसकी वजह से आप में काफ़ी कहते हैं ना मन में एक सुकून का महसूस होना, तो ये खुशी आपको मिलने वाली है।
और काफ़ी हद तक मैं कह सकती हूँ कि आने वाले कुछ ही समय में आपके चक्रास काफ़ी हद तक बैलेंस में हो जाएंगे। आप स्पिरिचुअलिटी में हो, मेडिटेशन करते हो ना, या मैनिफेस्ट करने की भी कोशिश करते हो ना, तो काफ़ी हद तक देखना गाइस कि आपके चक्रास बैलेंस में आ जाएंगे। अभी हो सकता है कि आपको वाइट कलर के कपड़े पहनना बहुत अच्छा लग रहा है, या फिर थर्ड आई चक्र पर रोशनी नज़र आना, तो वो यही है कि आपका आज्ञा चक्र जो है ना वो काम कर रहा है। हम्म, इंट्यूशन भी हो रही है आपको, कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी की तरफ आगे बढ़ रहे हो। एक ये भी मुझे बात समझ में आ रही है कि कहीं कभी-कभी ऐसा होता है ना कि कोई इंसान एक खोज में रहता है, मतलब हमेशा उनमें एक बेचैनी रहती है कि मैं कुछ खोज रहा हूँ, अब क्या खोज रहा हूँ ये पता नहीं। मन की चंचलता भी आपके बहुत है। मन की चंचलता कैसे है कि आपका ठहराव नहीं रहता मन का भी। और जैसे घर से बाहर निकलोगे ना, फॉर एग्जांपल कि घर से बाहर निकलोगे कहीं जाने के लिए, तो हाँ जल्दी रहती है आपको कि चलो जल चलो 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 चलना है बाहर, ठीक है। और जैसे बाहर जाते हो ना तो फिर से मन करता है कि जल्दी घर में आ जाए, मतलब ठहराव नहीं है, वो ठहराव आपकी लाइफ में आ रहा है। ये मन की बेचैनी है ना, ये बेचैनी दूर हो रही है। अब ये बेचैनी क्यों है पता है? आपका दिल जो है ना वो कुछ खोज रहा है। अब मैं सच बात बताऊं, ये किसको खोज रहा है पता है? खुद की ही एनर्जी को खोज रहा है, अवेकन करने की कोशिश कर रहा है, खुद को ढूंढ नहीं पा रहा ना, इस वजह से ये बेचैनी हो रही है। अब ये बेचैनी आपकी दूर होगी क्योंकि आपकी एनर्जी जो है ना वो बैलेंस में आ रही है, बैलेंस में आ रही है गाइस। और ये बैलेंस में क्यों आई पता है? इसका बैलेंस में आने का तरीका क्या क्या रहा? आपने पहले बहुत परेशानी देखी है, या इन दिनों में, इन महीनों में, ठीक है ना, आपने बहुत ज़्यादा परेशानी देखी, इतनी परेशानी देख ली कि अब कहते हैं ना कि आ, दूसरों पर उतना ट्रस्ट नहीं रहेगा जितना खुद पर आपको ट्रस्ट रहेगा, क्योंकि आपकी एनर्जी इस हद तक बैलेंस में आ जाएगी कि अब आपके लिए कोई भी काम करना इम्पॉसिबल नहीं रहेगा। शायद पहले की सिचुएशन आपकी ये रही थी कि आप दूसरों पर आश्रित रहते थे किसी काम के लिए, अब आने वाले समय में आपके साथ ऐसा नहीं होगा। ये बहुत बड़ी खुशी है गाइस जो आपके दरवाजे पर दस्तक दे रही है कि आप अपना काम खुद कर पा रहे हो, चाहे अपनी लाइफ को चलाने का काम हो, आपकी लाइफ के कंट्रोल भी आपके हाथ में आ रहे हैं, है ना। खुद पर से नियंत्रण कहते हैं ना, वो हट रहा है, एक फ्रीडम मिल रही है आपको। अभी शायद सिचुएशन ऐसी लग रही होगी जहाँ पर आपको लग रहा है कि इतनी बुरी परिस्थिति बन गई है, अब क्या करें, लेकिन ये बुरी परिस्थिति नहीं है, ये बुरी परिस्थिति से आपको फ्रीडम मिल रही है। नज़रिया चेंज करो, परिस्थिति अपने आप बदली हुई नजर आएगी आपको कि ये आपके हित के लिए हो रहा है या बुरे के लिए हो रहा है, है ना। आपको फ्रीडम मिल रही है दुख से या ऐसे लोगों से जो आपके लिए सही नहीं है।
आप जो सोच रहे हो ना कि कुछ चीज़ें छूटती जा रही, छूट वही रही है जो आपको नहीं छोड़ रही थी आगे बढ़ने से, है ना। तो लाइफ में काफ़ी सारे अच्छे बदलाव आ रहे हैं, उनको एक्सेप्ट करो गाइस। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। अगर ये पहले एक्सेप्ट कर लिया होता ना तो ये आज बिगड़े हुए रूप में नहीं आता, है ना। कौन सी खुशी दस्तक दे रही है आपकी लाइफ में? इस चीज़ से बाहर आ रहे हो आप। एक अकेले चार दीवारी में रहते हो ना, किस वजह से? कि बाहर जाएंगे लोग पूछेंगे या दस तरीके के सवाल करेंगे, उनके सवालों का जवाब मुझे देना पसंद नहीं है। हाँ, नहीं देना, नहीं देना, लेकिन ज़रूरी थोड़े है कि हम अंदर ही बैठे रहेंगे और अंदर बैठकर हम क्या कर लेंगे, अपनी हेल्थ को ख़राब करेंगे ना। ये चीज़ जो है ना, जो आपका पाँव रोकती थी ना, इससे फ्री हो रहे हो। फ्रीडम, जैसा मैंने कहा ना, केवल एक मुद्दे को लेकर नहीं, फ्रीडम अपनी लाइफ को जीने का, स्वतंत्रता से खुश रहकर, खुशी को महसूस करके वो चीज़ आपको फील होगी। हुँ? एक आपको भय रहता है, आप बाहर जाते हो ना कि कोई मेरे बारे में जांच पड़ताल करने की कोशिश करेगा या ये वो, मतलब कहीं ना कहीं आपको ये डर रहता है कि कोई आप पर नज़र रख रहा है। हुँ? आप उस चीज़ से फ्री होने वाले हो, वो बंदिश आपकी लाइफ से हट रही है। या अगर कोई नज़र भी रख रहे थे ना तो अब परेशान नहीं करेंगे आपको, है ना। तो ये खुशी आपको मिलने वाली है गाइस। इनसिक्योरिटी से बाहर आ रहे हो, डर हर तरीके का ख़त्म हो रहा है क्योंकि ट्रस्ट बढ़ रहा है मालिक पर। मिरेकल। ओके, देखो डर किस चीज़ का ख़त्म हो रहा है। सच्ची बात बताऊं मैं आपको कि जैसे कि कभी-कभी होता है ना कि आ, कोई परेशानी है, जैसे एक रस्सी है, रस्सी में आग लगी हुई है, समझना इस बात को कि रस्सी में एक रस्सी में आग लगी हुई है। अब वो पूरी रस्सी को ना जलाए इसके लिए कई बार आपने कोशिश की कि जैसे ही रस्सी में आग लगी ना तो आपने उसे बुझाने की कोशिश करी, बुझाने की कोशिश करी, वो नहीं बुझ रही थी, नहीं बुझ रही थी। उसका कहते हैं ना कि ये था कि जब तक आप उसको काटोगे नहीं ना, वो बढ़ेगी आगे, वो बढ़ेगी। तो आपके दिमाग में ये आया कि ये पूरी रस्सी को जलाए, इससे अच्छा है कि इसको काट दूँ वहीं पर जहाँ तक ये आग लगी हुई है, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल वैसी ही चीज़ है कि कुछ चीज़ें देखो, कुछ बुरे लोगों की वजह से आपकी लाइफ में कुछ चीज़ों की एंडिंग हुई है, जो आपकी लाइफ में आपको हमेशा एक डर बना रहता था ना, खोने का, खोने का, खोने का। तो कुछ चीज़ें तो सच कहूँ, सच कहूँ कि ख़त्म हुई है आपकी लाइफ से, लेकिन ये चीज़ें वही ख़त्म हुई हैं जो आपके लिए सर्व नहीं कर रही थी या आपके बेहतर के लिए नहीं थी या आपकी बेहतरी के लिए नहीं थी, है ना, या आपके फ्यूचर के लिए जो अच्छी नहीं थी ना, वो चीज़ें ही आपकी लाइफ से निकल रही है, वही लोग आपकी लाइफ से निकल रहे हैं। लेकिन जो लोग आपके लिए अच्छे हैं, चाहे अभी परिस्थिति कैसी भी बनी हुई है, जिनके साथ अभी बन भी नहीं रही है, चाहे वो अभी आपको दुखी कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, तकलीफ पहुंचा रहे हैं, लेकिन अगर वो आपकी लाइफ के लिए अच्छे हैं ना, वो आपसे कहीं दूर नहीं होने वाले। इस स्ट्रेस से आप बाहर आ जाओ, इस तकलीफ से बाहर आ जाओ। चाहे कि-, कितनी भी कहते हैं ना गुत्थी बनी हुई है कि वो सुलझ ही नहीं रही है, लेकिन आपकी लाइफ में अलाइनमेंट होगा। किसी भी बुरे लोगों के षड्यंत्र में आप नहीं फंसने वाले। आप उनको फंसा दोगे लेकिन आप नहीं फंसोगे, मुझे पता है ना। <laughs> आप नहीं फंसने वाले गाइस, है ना। तो अगर आप किसी, आप अपने को लेकर परेशान हो कि वो दूर हो रहे हैं आपसे, तो नहीं होंगे, नहीं होंगे। अपनी इंट्यूशन पर बिलीव रखो, है ना। आत्मा से आत्मा को कोई अलग नहीं कर सकता, ठीक है ना। कोई आपसे छीनने की कोशिश में है, पता चल रहा है, नहीं छीन पाएगा, नहीं छीन पाएगा। ट्रस्ट रखो यूनिवर्स पर, है ना। जो आपका है वो आप तक पहुंचेगा, बहुत जल्द पहुंचेगा। हम्म? और गलत लोग, बुरे लोग जिनसे आपका कोई लेना देना नहीं है ना, वो लोग आपकी लाइफ से निकलेंगे और निकलने दो ऐसे लोगों को, है ना जी। और देखिए कुछ कार्ड्स की क्या, और हाँ, एक मिरेकल के लिए आपका दिल जो है ना, वो आपकी इंट्यूशन जो है ना, वो गवाही दे रही है कि आपकी लाइफ में कोई मिरेकल होने वाला है। मतलब इन दिनों में आपको साइन मिल रहा है गाइस किसी मिरेकल का होने का, या फिर एक ही एक तरीके की मैसेज जो है ना, वो आपको बार बार मिल रही है, बार बार मिल रही है। ये मैंने क्यों कहा, क्योंकि आ, ये एक यूनिवर्स का साइन है गाइस कि आपके कान तक वो बात पहुंचाना कि आपकी लाइफ में मिरेकल होने वाला है, क्योंकि इंट्यूशन आपको मिल रही है ना, आप उसको इग्नोर कर रहे हो।
इस वजह से आपको अलग अलग साइन के द्वारा समझाया जा रहा है कि आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत हो रही है। एक बात मैं कहना चाहूँगी गाइस कि आ, मेरा इंट्यूशन खुद अभी ये कह रहा है कि सात हफ्तों में आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है गाइस। पता नहीं क्यों मेरा दिल बड़ी स्ट्रांगली ये बात कह रहा है कि कोई रेस्पेक्ट आपको मिलेगी, कोई चमत्कार आपकी लाइफ में होगा और रेस्पेक्ट ऐसी बनेगी, मिलेगी कि आपकी चर्चाएँ होगी गाइस। सच में, मतलब ये कहते हैं ना एप्रिसिएशन मिलने वाली बात हर एक लोगों से। इवन मैं सच कह दूँ, परिस्थिति तो ऐसी भी बनेगी कि आपके आलोचक भी आपकी प्रशंसा करेंगे। एक बार कहते हैं ना, अपने आलोचकों का भी मुंह बंद करना, वो आप नहीं कर रहे हो, वो यूनिवर्स की ब्लेसिंग कर रही है, यूनिवर्स कर रहे हैं, वो आपकी लाइफ में मिरेकल है गाइस। मतलब एक बात मैं पक्का कहना चाहूँगी कि 2023 जो है ना, ये आपके लिए मैं सच कह दूँ कि खुशियाँ ही लेकर आएगा, खुशियाँ ही लेकर आएगा। हम्म, कोई मिरेकल डेफिनेटली है जो आपका दिल जोर जोर से आपको कहता है कि ये मिरेकल होने वाला है, ये मिरेकल होने वाला है, लेकिन आप सोच रहे हो कि ये भ्रम है या कहीं ना कहीं आपका इल्यूजन जो है ना वो आपका इंट्यूशन पर भारी पड़ रहा है। मेडिटेशन किया करो, हम्म, इससे आपको सच कहूँ ना कि ये जो दुविधाएं है ना आपके दिमाग में चल रही है ना, ये दुविधाएं दूर हो जाएगी और जो खुशी आपके पास आने वाली है ना उसको महसूस कर पाओगे। अब मेडिटेशन कैसे करना है, मेडिटेशन करने का एक अच्छा तरीका बताऊं मैं आपको। सबसे पहले क्या करना कि जितना हो सके ना तो सुबह भूखे पेट मेडिटेशन करने की कोशिश करना गाइस। भूखे पेट, चाय भी नहीं पीनी है ना, पानी पी लो वो बात अलग है, पानी चल सकता है, चाय या कुछ भी खाना पीना नहीं है, ठीक, पानी पी सकते हैं। और पीकर एकदम शांत मॉर्निंग में, अगर ब्रह्म मुहूर्त में करो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और अगर तब ना कर पाओ तो जब भी उठो ना, उठकर सूर्य के सामने बैठकर, ठीक है, अभी सर्दी का मौसम चल रहा है तो थोड़े अच्छे से कपड़े पहनकर, स्वेटर वगैरह पहनकर फिर मेडिटेशन करना। मेडिटेशन करने का मैं एक तरीका बताऊं, आलती पालती लगाकर ऐसे, ये वाली है ना, ये इसको ऐसे करके आलती पालती लगाकर ऐसे करके घुटनों पर यूं करके ना फिर मेडिटेशन करना, ठीक है। ध्यान केंद्रित करना सीधा थर्ड आई चक्र पर, ठीक है। और वो भी समझ में नहीं आए, लगता है पहली बार मेडिटेशन कर रहे हैं तो फिर कैसे करें मैम, तब हमें क्या करना है कि आलती पालती लगाकर बैठ जाना है, ठीक है। और उसके बाद में ऐसी मुद्रा में, ठीक है ना, जिनको भी आप मानते हो ना, सिर्फ उनका स्मरण करना है और कुछ भी नहीं करना। ज़बरदस्ती की कुंडलिनी को जागृत करने की कोशिश नहीं करना, मैंने पहले भी बताया था, है ना। क्योंकि कभी-कभी कोई इंसान जो होता है ना कि अ, इतना रेडी नहीं होता गाइस कुंडली जागृत करने के लिए, है ना? तो अगर आपकी किस्मत में लिखा होगा ना कुंडलिनी का जागृत होना, तो आप ना करो तब भी परिस्थितियाँ क्रिएट होकर वो अपने आप जागृत होगी, है ना? ज़बरदस्ती का अपनी तरफ से कोशिश नहीं करना। मेडिटेशन की बात अलग है, मेडिटेशन करने से हमारी इंट्यूशन, जो अगर हम स्पिरिचुअल हैं तो हमारी इंट्यूशन थोड़ा हमें गाइड करना शुरू कर देती है और हमें समझ में आता है। यहाँ पर मुझे पता चल रहा है कि आपके इंट्यूशन आपको गाइड करती है, लेकिन नकारात्मकता या बीती हुई बातें हैं ना, वो आप पर हावी हो जाती है और आपकी इंट्यूशन की बात आप सुन नहीं पाते, ठीक है ना? तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना। और देखते हैं कार्ड्स में क्या आता है, कौन सी खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि किसी के वाहन खरीदने की इच्छा है, है ना, और वो खुशी उनको मिलने वाली है। ओह, साहस आ रहा है, अब खौफ है ही नहीं जी आपको, सच कहूँ ना, रिलैक्स हो चुके हो कि कोई भी परिस्थिति ऐसी नहीं है जो मेरे काबू में ना हो। परिस्थितियाँ मेरे काबू में है, मैं परिस्थितियों के काबू में नहीं। टेकिंग रिस्क, लाइफ में अलाइनमेंट आ रहा है और अलाइनमेंट कब आएगा? जब आप रिस्क लेने के लिए रेडी हो जाओ। लव, अबंडेंस, चलो लास्ट का कार्ड यही आया। रिलैक्स हो जाओ, अबंडेंस हर एक मामले में मिलेगा। एक लचीलापन लेकर आओ गाइस। लचीलापन कैसे कि हो सकता है कि आप परिवर्तन को एक्सेप्ट नहीं कर पाते, जो भी चीज़ें आपके सामने होती है ना, यथावत पहले जैसे चल रही थी वैसे वैसे चलती रहे, ऐसा आपके दिमाग में आता होगा। मतलब आपका दिमाग रिलैक्स नहीं हो पाता, आपके दिमाग को कहीं ना कहीं रिलैक्स होने की आवश्यकता है। हो सकता है आपको नींद भी नहीं आ रही है, तो आपको यही कहा जाता है कि आने वाले फ्यूचर के बारे में इतना मत सोचो, हिम्मत रखो, है ना, हिम्मत रखो, आपकी लाइफ में सब अच्छा होगा। देखो इतनी सारे बटरफ्लाइज वगैरह का दिखने का सेंस क्या है, या इतनी कलरफुल चीज़ें आपको इन दिनों में बहुत ज़्यादा दिख रही है, हाँ, या फिर ग्रीन कलर आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है। इसका मतलब ही यही है कि अलग-अलग तरीके से आपको साइन दिए जा रहे हैं कि आपका फ्यूचर सेफ है, सुरक्षित है। आप थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। अगर इस तरीके से दिमाग को परेशान करते रहोगे तो फिर कैसे आप अपनी लाइफ को जियोगे। आप अभी का भी अपना समय ख़राब कर रहे हो और ये सोच सोच कर आगे का भी फ्यूचर ख़राब करने की कोशिश ना करो, है ना। तो चीज़ें सब काबू में हैं, अभी भले ना दिखते हो लेकिन सब आपके काबू में ही है, परिस्थितियाँ आपके अंडर में ही हैं, निश्चिंत होकर जियो, है ना। एक ऐसा क्यों लग रहा है कि एक जैसे एक बड़ा पक्षी होता है ना, चील कहते हैं उनको, मतलब एक कोई बड़ी बर्ड जो है ये आपको दिखते हैं गाइस। ये आपको यही कहते हैं कि कोई भी मौका अगर आपकी लाइफ में ऐसा है जहाँ पर आपको लगता है कि रिस्क लेने की आवश्यकता है ना, तो वहाँ पर रिस्क ले लो, क्योंकि वो रिस्क आपको रिस्क नहीं है, वो एक ऊंची उड़ान भरने का संदेश है आपको, ठीक है ना। तो रिस्क लेने में डरना नहीं, ये आपकी लाइफ के लिए बेहतर ही रहेगा। हम्म? एक और खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है, ये आपको अपने घर को लेकर है गाइस, अपने घर को लेकर है। घर को लेकर कैसे कि या तो आप अपना नया घर खरीद रहे हो, ठीक है ना, अपनी इच्छा के अनुसार वैसा ही जैसा आपने सोचा था, सपना संजोया था, है ना। एक तो ये हो सकता है घर को लेकर, या फिर घर के संबंध में कोई भी परेशानी है ना, तो वो परेशानी का अंत आप देख रहे हो। आपका दिल भी जानता है कि आपकी कोई भी परेशानी है उसका अंत होने वाला है, तो ये भी एक खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है। ट्रांसफॉर्मेशन बहुत बड़ा चल रहा है गाइस आपकी लाइफ में, और इसे ये कहते हैं ना, महसूस भी कर रहे हो लेकिन फिर भी डर रहता है गाइस आपको। इस डर से बाहर आओ, है ना, इस डर से, इस तकलीफ से बाहर आओ। देखो बड़ी बड़ी खुशी आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है। इवन मैं कहूँ कि हेल्थ के मैटर में भी, तो जैसा मैंने पहले भी बताया गाइस कि अगर हेल्थ को लेकर दुखी हो, परेशान हो ना, तब एक काम करो आप कि एक दिमाग में ये सोचो कि अगर नॉर्मल प्रॉब्लम है ना, जैसे कोई बड़ी प्रॉब्लम के बारे में बात नहीं करी, अगर कोई बड़ा हेल्थ का इशू है आपका, तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि आपको रिलैक्स हो जाना है, क्योंकि आपकी हेल्थ में सुधार होगा। यहाँ पर फिर से आया है, फिर से आया है और कई सारी रीडिंग में आया है कि हेल्थ को लेकर आपको परेशान नहीं होना है। देखो कभी-कभी समय एक होता है कि जहाँ पर किसी इंसान को शारीरिक तौर पर परेशानी भोगनी होती है, है ना, लेकिन आने वाले समय में आपको यही कहा जा रहा है कि आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आएगी, शारीरिक तौर पर आप परेशान नहीं रहोगे, आप खुशी महसूस करोगे।
है ना? तो ये है। और फिर भी अगर छोटी मोटी दिक्कत आपको हमेशा रहती है, जैसे कई सारे लोगों को ये होता है कि हर थोड़े टाइम बाद में बुखार आना, पेन होना, कुछ ना कुछ चलता ही रहता है उनके हेल्थ को लेकर मैटर। तो उनके लिए मैं एक बात कहूँगी, मैंने पहले भी ये एक तरीका बताया था कि नहाने के बाद में अगर देखो आपको ज़्यादा दिक्कत रहती है ना, तो ये दो टाइम करना, वरना एक ही टाइम काफ़ी है कि नहाने के बाद में मॉर्निंग में नाभि में सरसों का ऑयल लगाओ, सर्दी में, है ना, सर्दी में सरसों का ऑयल। और गर्मी में क्या करो कि नारियल का ऑयल होता है ना, वो लगाओ। ज़्यादा प्रॉब्लम है अगर आपके हेल्थ को लेकर तो दो टाइम लगाओ। इससे अगर आपकी आइज़ में प्रॉब्लम है या फिर कमर में प्रॉब्लम है या बॉडी के किसी भी हिस्से में प्रॉब्लम है ना, तो वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। एक्चुअल में प्रॉब्लम शुरू होती है पेट से, है ना, तो इसका सॉल्यूशन भी वहीं से है। कहता ना कि जहाँ पर प्रॉब्लम स्टार्ट होती है उसका अंत भी वहीं पर होता है। तो ये करके देखो गाइस, आपको दस दिन में बहुत ज़्यादा फ़र्क लगेगा, है ना। तो ये करके देखो। और मेडिटेशन करना ही करना है, भले पाँच मिनट के लिए करो। और वो भी समझ में नहीं आए जो अभी पहले बताया, तो कोई भी यूट्यूब पर मेडिटेशन का म्यूज़िक लगाकर ना सुनो उनको, ठीक है, मंत्र की चैंटिंग करो। ओह माय गॉड, ये देखो, कहता ना कि समय आता है ना तो मतलब गलत कहने वाले भी अच्छा कहने लगते हैं। आपके साथ एक वो खुशी मिलने वाली है आपको कि अभी हो सकता है कि किसी ने आपको चोट पहुंचाने की कोशिश की है या फिर आपको ये जताने की कोशिश की है कि आप किसी भी चीज़ के लायक नहीं हो या आप अपनी लाइफ को ख़राब कर रहे हो और आप खुद के साथ दूसरों की लाइफ को भी ख़राब कर रहे हो या फिर आपकी लाइफ में कोई स्पार्क नहीं है। मतलब कुछ ऐसे शब्द आपको सुनने को मिले हैं जहाँ पर आपको भी लगने लगा कि आपकी लाइफ बोझ है, आप पर खुद पर और दूसरों पर दूसरों पर भी बोझ है। लेकिन आपके साथ एक जस्टिस हो रहा है गाइस, जस्टिस ऐसा हो रहा है कि यहाँ पर अबंडेंस का कार्ड आया कि या तो फाइनेंशियल तौर पर आपको इस तरीके से सेव किया जाएगा या इस तरीके से कहते हैं ना कि आपको एक सेफ्टी दी जाएगी जहाँ पर आपकी सफलता जो है ना वो शोर मचाएगी और आपके आलोचक भी आपको अप्रिशिएट करेंगे। जैसा पहले आया था मैसेज ना, वही मैसेज आपके लिए कंफर्मेशन के तौर पर आया है कि आपको अप्रिशिएशन मिलने वाली है। तो अगर एनजाइटी है आपको कि अभी कुछ भी नहीं कर रहे हो, चिंता मत करो, है ना। Door to personal healing and happiness, देखो आपको हील भी किया जाएगा और आपके हैप्पीनेस भी आएगी लाइफ में, सारी परेशानियां दूर हो जाएगी, आपको खूब अप्रिशिएशन मिलने वाला है गाइस। पता नहीं ऐसा लग रहा है कि जैसे कि एक होता है ना कि सोसाइटी की तरफ से भी बुलाया जाता है किसी को एक सक्सेस प्राप्त करने के बाद में कि वो और लोगों को भी मोटिवे-, मोटिवेट करे, तो मुझे यहाँ पर वैसी चीज़ लग रही है कि आपकी सोसाइटी से भी आपको बुलाया जाएगा, आपको इनविटेशन दिया जाएगा कि आप आओ और, और लोगों को भी मोटिव करो, है ना। तो ये चीज़ आपके साथ हो रही है। अभी आप भले हर किसी को लग रहे होगे कि कुछ भी नहीं कर रहे हो, पर भविष्य बनाओगे आप अपना। एक थोड़ा लचीलापन रखना अपने व्यवहार में, जैसी परिस्थितियाँ चल रही है ना उस परिस्थितियों के अनुसार खुद को ढालने की कोशिश करना, ठीक है ना। आपकी लाइफ में बहुतों खुशियाँ दस्तक दे रही है ना, एक्सेप्ट करना, क्योंकि गॉसिप होने वाली है आपके बारे में, चर्चाएं होने वाली है। आप चर्चाएं क्यों होती है? कोई इंसान कुछ करता है तब ना। एनजाइटी से बाहर आ जाओ। अगर थोड़े बहुत हेल्थ के इशू रहते हैं ना, उनको हावी मत होने दो खुद पर। कुछ करने की कोशिश करो, अपने जोन से बाहर आओ, एक्शन लेने की कोशिश करो, है ना। या अगर अभी कोई मौका ऐसा है जहाँ पर आपकी खुद की कहते हैं ना कमजोरियाँ आप पर हावी होने की कोशिश कर रही है, तो उनको दबाओ और एक स्टेप आगे बढ़ने की कोशिश करो। कैसे आपसे कुछ नहीं होता, बहुत कुछ करके दिखाओगे आप, दुनिया को बताओगे कि आप क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो। हम्म, क्रिएटिविटी भी है आप में बहुत गजब की है गाइस, बहुत गजब की है। इस्तेमाल करो उन चीज़ों का, है ना। आपको भगवान ने क्या-क्या हुनर देकर भेजा है ना, उनका इस्तेमाल करो गाइस। सच कह रही हूँ, आप अपनी लाइफ बदल सकते हो। और केवल आप अपनी ही नहीं, आपसे जुड़े हुए काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिनकी आप लाइफ बदलोगे, देखना। मतलब आप अपने जैसे लोगों की काफ़ी हेल्प करने वाले हो, मैं ये कहना चाहती हूँ। क्योंकि जो तकलीफ़ आपने भोगी है ना, तो उसका एहसास आपको है कि कुछ और लोगों को भोगना ना पड़े, है ना। एक तो ये एक और मैसेज आया है गाइस कि अगर आप अपने बच्चों की पढ़ाई को लेकर, एजुकेशन को लेकर परेशान थे ना, तो उसकी प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन हो रहा है। आपके, अ, संतान संबंधित जो भी प्रॉब्लम है ना, उसका सॉल्यूशन होते हुए नज़र आ रहा है, चाहे वो उनकी हेल्थ को लेकर हो, उनकी एजुकेशन को लेकर हो, है ना। तो संतान संबंधित कोई भी परेशानी आपको है ना, वो परेशानी आपकी दूर हो रही है।
वाह, एनर्जी का बैलेंस में आना, सूर्य और चांद का एक साथ आना। जैसे टेम्परेंस का कार्ड आया था, सॉरी जैसे पहले भी कार्ड आया था कि आपकी एनर्जी का काफ़ी हद तक बैलेंस में आ जाना, आपको एप्रिसिएशन मिलना, है ना, आपको एप्रिसिएशन मिलना, तो ये है एनर्जी बैलेंस मारे। रिलैक्स हो जाओ गाइस, देखो दूसरी बार कंफर्मेशन आया है कि रिलैक्स हो जाओ, ठीक है। अगर गुस्सा आता है अभी भी थोड़ा पानी पियो, देखो पानी में कंजूसी नहीं रखना, ठीक है, पानी पीना। और जो भी परेशानी अगर अभी आपकी लाइफ में चल रही है उस परेशानी का अंत होगा। अब ये मैंने क्यों कहा, देखो यहाँ पर ये कार्ड आया है कि अभी हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है और जिसके लिए आपने बहुत प्रे की है, खूब कहता ना दर दर हर एक द्वारे जाकर आए हो आप, लेकिन आपकी परेशानी मतलब अभी तक मैं आपको सुधरी भी होगी ना तो उतनी कहते ना कि जितना आप चाहते थे ना उतनी सुधरी हुई नज़र नहीं आ रही या फिर उतनी ख़त्म हुई नज़र नहीं आ रही है, है ना। तो आपको यही कहा जा रहा है कि इस बार अब परेशानी पोस्टपोन नहीं होगी, वो जड़ से ख़त्म होगी। आपको रिलैक्स होना है, आपकी लाइफ में जस्टिस होगा और आपकी प्रे जो है मालिक ने सुन ली है, इस वजह से ये भी आया है कि आपकी लाइफ में बैलेंस आ रहा है, आपकी एनर्जी भी बैलेंस हो रही है और आपकी लाइफ में बैलेंस भी आ रहा है, है ना। तो मालिक पर ट्रस्ट करो, अपनी परेशानी की पोटली जो है ना उनको दे दो, उन्होंने थाम ली है। अब वो जैसे आपको बताए वैसे चलो, क्योंकि आपकी लाइफ में आपको फिर से मान सम्मान मिलने वाला है। यहाँ पर भी द सन का कार्ड आया था, द स्टार का कार्ड आया था कि आपको आपका मान सम्मान मिलने वाला है, खूब रेस्पेक्ट मिलेगी। यहाँ पर अप्रिशिएशन का भी कार्ड आया है, है ना, कि ऐसी परिस्थिति में भी आपने कितनी हिम्मत दिखाई है, आपकी कोई हक की खुशी भी आपको मिलने वाली है, है ना। कोई हक आपका मिलता हुआ नजर आ, आ रहा है गाइस। यहाँ पर मुझे इतना क्लियर लग रहा है कि आपका हक आपको वापस मिल रहा है। वापस से कहते हैं ना ज़िंदगी का हरा भरा हो जाना, मुरझाए हुए फूल जो होते हैं ना वो फिर से खिल जाना, या फिर उजड़ा हुआ बाग होता है ना वो फिर से हरा भरा हो जाना, वैसी सिचुएशन वैसी खुशियाँ आपको वापस से मिलने वाली है। कुछ वापस से मिलता हुआ नजर आ रहा है गाइस कि कुछ कोई चीज़ आपकी खो गई थी, वो खोया हुआ जो आपका है वो आपकी तरफ वापस लौट कर आ रहा है। यही आपके साथ जस्टिस है, इसी से ही आप हील हो सकते हो और यही जिद आप लेकर बैठे हो, ठीक है। और बहुत देखना जैसे ये खुशी मिले ना, बहुत एंजॉय करने वाले हो आप, बहुत एंजॉय करने वाले हो। कोई फैमिली का मैटर सुलझते हुए नजर आ रहा है मुझे, क्योंकि इंसान जब खुश होता है ना तो अपनों के साथ पिक्चर लेकर, अ, उसको यादगार बनाता है, करता है, तो कुछ वैसी चीज़ें मुझे लग रही है। और ये हैप्पीनेस के लिए कंफर्मेशन आ गया कि ये हैप्पीनेस बहुत जल्दी मिलने वाली है। आपकी लाइफ कहते हैं ना सुरक्षित और खुशियों से भरने वाली है, जहाँ पर आपको किसी चीज़ की कमी नज़र नहीं आएगी। ये हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आ रही है। हम्म?
चुंबक की तरह आकर्षित कर रहे हो कि ये खुशियाँ जल्द से जल्द मेरी लाइफ में आए। चुंबक ऐसे कि प्रे बहुत किए और ये प्रे कहीं ना कहीं एक तो कहता है ना कि अफर्मेशन का भी काम कर गई और आपके मैनिफेस्टेशन का भी काम कर गई, है ना। तो एक साथ कहता है ना डबल पावर से किसी चीज़ को अपनी ओर आकर्षित करना, और यहाँ पर भी डबल के साइन है। <laughs> बैलेंस आ रहा है। आप सच में कभी-कभी कहता है ना कि किसी इंसान को पता भी नहीं होता है कि वो क्या कर रहा है, मतलब कैसे खुशियों को मैनिफेस्ट कर रहा है, और वो मैनिफेस्ट हो भी जाती है। हमें मैनिफेस्ट करना भी नहीं आता लेकिन फिर भी मैनिफेस्ट हो जाती है। देखो थोड़ा जागरूक रहना, कोई आपके बारे में ना जांच पड़ताल कर रहे हैं, कोई छानबीन करने की कोशिश कर रहे हैं ना, तो ये इतनी खुशियाँ आ रही है तो कोई भंग करने की कोशिश ना करे। हालांकि मालिक की प्रोटेक्शन है आपको, लेकिन फिर भी अपनी तरफ से थोड़ा सचेत रहकर चलना, है ना। अगर कोई सक्सेस मिले, कोई खुशी मिले ना आपको, तो ज़रूरी नहीं है हर किसी को बताएं, है ना। ये भी ज़रूरी नहीं है कि हमारी खुशी से हर कोई खुश हो। तो देखो खुशी आपको बहुत मिलने वाली है, ये बात है, तो ये आपके चेहरे पर भी आएगी, है ना। तो थोड़ा सा उसको हर किसी को साझा करने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं समझना कि आपकी खुशी में हर कोई खुश होगा, है ना जी। हम खुश होते हैं, मालिक खुश होते हैं, ये हमारे अपने, और कोई खुश नहीं होता, है ना जी। तो समझना इस बात को। और जितने भी प्रयोग किए हैं ना आपने, जितनी भी कोशिशें की है ना, वो कोशिशें कभी खाली नहीं जाने वाली आपकी लाइफ में। सारी कहते हैं ना कि मेहनतों के फल आपको मिलना, ये हो रहा है। जैसा मैंने बताया ना, कोई चीज़ वापस से कि आपकी कोई खोई हुई चीज़ या कोई खोया हुआ हक जो है ना, वो वापस आपको मिलने वाला है। तो बहुत सारी खुशियाँ आपकी लाइफ में आ रही है, एंटर कर रही है, दस्तक दे रही है। एकदम मन का दरवाज़ा खुला रखना, यहाँ पर वही बात है कि मेडिटेशन करना जिससे गुस्सा शांत रहे, आती हुई खुशी को ठुकराओ नहीं, क्योंकि यहाँ मुझे पक्का लग रहा है कि कोई खुशियाँ आने वाली है। तो एकदम कहते हैं ना कि मन का दरवाज़ा खुला रखना इन खुशियों को एक्सेप्ट करने के लिए, ठीक है ना जी। तो जो भी यूनिवर्स की ब्लेसिंग आ रही है उनको एक्सेप्ट करना, क्लेम करना और यूनिवर्स से यही प्रे करना कि मालिक के रीडिंग में जो भी अच्छी एनर्जी आई है या जो भी खुशियाँ हमारी लाइफ में दस्तक दे रही है ना, वो जल्द से जल्द हमारी लाइफ में आए, हमें अप्रिशिएशन जल्दी मिले, हमारा मान सम्मान हमें फिर से मिले, है ना, और हमारी लाइफ खुशियों से भर जाए और आपका प्यार और आपकी ब्लेसिंग हम पर अनंत काल तक बना रहे, ठीक है ना जी। साथ मांगे तो अनंत काल का ही मांगे ना, है ना जी। तो गाइज़ ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।